बर्त्रहरी नीतिशतक अथ द्रव्य प्रशमसा श्लोकर क्रमांक 49 ते इकावन On Wealth, Verse Numbers 39 to 51 Narrator सुंदर हटंगडी, Michigan, America कथंकार सुंदर हटंगडी, Michigan, उत्तर, America श्लोकर क्रमांक 49 जातिरिया तुरसातलं गुणगणस्तस्याप्यदो गच्चतु शीलांशैलततात्पतत्व विजन संदैयतां वन्निना शावर्ये वैरिनि वज्रमाशुनि पतत्वर्थोस्तुनके वलं येनाइके न विनागुनास्तुनलव प्रायास्मस्ताइमे अन्वे जातिही रसातलं यातु गुणगणहा तस्यापी अधाः गच्चतां शीलांशैलततात्पततु अभिजनाः वन्निना संदैयतां वैरिनी शेवर्ये वज्रमाशुनि पततु केवलम न अर्थाह अस्तु येन एके न विना समस्ताह अमी गुणाहा त्रुनलव प्रायाहा भवन्ति चाहे जाती रसातल में चली जावे सब उत्तम गुण उससे भी नीचे चले जाए शीलता परवत से गिर कर नाश्टो प्राप्त होए खुलीनता अगनी से जल जाए और शूरता रूपी शत्रु पर वज्र गिर पड़े परन्तु हमको केवल द्रव्य ही से काम है जिसके बिना सब गुण द्रुन के टुक्रे के समान है Let our caste go to the lower regions, our virtues may go still lower, our conduct may fall as it were from a precipice, our noble birth may be consumed by fire, a thunderbolt may suddenly strike our bravery, our enemy, Wealth alone should be ours, for without that one, all virtues are like a blade of grass Shloka Kramanka 40, verse number 40 तानी इंद्रियानी सकलानी तदेव कर्मा, साबुद्धिर अप्रतिहता वजनन्त देव अर्थोश्मना विरहिता पुरुषहस्येव अविकल संपूर्ण इंद्रियां वही है, वही नाम है, वही प्रबल बुद्धि भी है, वजन भी है, परंत बड़ा आश्चर्य है कि वही पुरुष द्रव्य की उशनता के विना एक लक्षन में और का और ही हो जाता है All the organs are the same, action the same, sharp intellect the same, speech the same. A man, though he is the same, becomes quite a different person the moment he is deprived of the warmth of wealth. This is indeed wonderful. Shloka Kramanka Iktalis, verse number 41 यस्यास्ति चुत्तं सनरह कुलीनहा, सपंडितस सशृतवान गुनाज्या, सएववक्ता सचदर्शनियहा, सर्वे गुना कमंचनमाश्रयंते अनवाइ जिसके पास धन है, वही मनुष्या, कुलीन, पंडित, शास्त्रज्य, गुनद्य, वक्ता और दर्शन योग्या है, तात्पर्य यहा की सब गुन्द्य, सुवर्ण धन के ही आश्रिता है, He who possesses wealth is well-born, is wise, is looked upon as learned in the shastras, and is considered an appreciator or merits. He alone is eloquent and handsome, all qualifications attach themselves to gold and wealth through carelessness. विप्रोन अध्ययनात् कुलं कुतनयात् छीलं कलोपासनात् महित्रीचा प्रणयात् समृत्ति रनयात् त्याग प्रमादात् धनम् वृत्त शार्दूल विक्रीलित अनवै निरुपतिही दौर मंत्रयात् यतिही संगात् सुटहा लालनात् विप्रहा अनध्ययनात् कुलं कुतनयात् शीलं कलोपासनात् प्रीही मद्यात् कृषिहपी अनवैक्षनात् सनेहा प्रवास आश्रयात् मैत्रीच प्रणायात सम्रुद्धी अनयात धनन्त्यागात प्रमादात बाविनश्यदी दुष्ट मंत्रियों की सलाह से राजा नश्ट हो जाते हैं संगती से तपस्वी दुलार से पुत्र विद्यान पढ़ने से ब्रामन कुपूत से कुल दुष्ट की सेवा से शील मध्यपीने से लज्जा विना देखे बाले खेती प्रदेश में रहने से स्नेय अन्याय से महित्री अनीती से प्रुद्धी अव प्रमाद पुर्वक अव सावधानता से व्यय करने से धन का नाश्य होता है A king is ruined through evil counsel, an ascetic by attachment to worldly objects, a child by being fondled, a brahman by neglecting study, a family by an ill-behaved son, virtuous life by associating with the wicked, decency is lost by wine, agriculture by want of supervision, affection by being in travels, friendship by indifference श्लोक क्रमांक त्यादिश वर्स नंबर 43 दानम भोगो नाशस्तिस्रो गतयो भवन्ति वित्तस्य यो नददातिन भूंक्ते तस्यत्रदी यागतिर भवति दान, भोग और नाश वही दन की तीन गति हैं जो न दान देता है और न धन को अपने उपभोग में लाता है उसके धन की नाश लुपी तीसरी गति होती है Giving, enjoying and loss are the three courses by which wealth is diminished The third one is open to the wealth of him who neither gives nor enjoys it श्लोक क्रमांक जबालिश वर्स नंबर 44 मनिश्यानो लीडस्समर विजयी हेति निहतो मदक्षीनो नागश्यरदिसरितश्यान पुलिनाह कलाशेश्यस्चंद्रस्सुरतम्रुदिता बालवनिता अर्थिश्यू गलित विभवाह नराहच तनिम्ना शोवन्ते सान पर खरादा हुआ मनी लडाई में जीतने वाला शस्त्रों से घायल हुआ वीर मद से उत्रा हुआ हाती शरदृत्य की बालू में तीरवाली सुखी नदी वितिया का चंद्रमां कामक्रिडा में मर्दं की हुई बालास्त्री और अती दान देने से दरिद्री बया हुआ पुरुष इन सब की दुरबलाती से शुबाय A jewel cut on a polishing stone A conqueror wounded by weapons An elephant weakened by a passion Rivers with their sandy banks laid bare in autumn The moon slendered into a crescent A young damsel become languid through enjoyment All these appear beautiful by their slenderness Same is the case with persons Whose wealth has been diminished by being given to the needy श्लूक क्रमांक 45 वर्स्क नंबर 45 परिक्षिन कश्चित स्प्रहयतियवानां प्रसृतये सपश्चात संपूर्ण सह पश्चात संपूर्णहासं दरित्रीम दुर्णसमां कलयति अधश्च दनिनाम अर्थेश गुरुलगतया अनेक अन्ता अवस्था वस्तूनी प्रतयतिच संकोचयतिच जब कोई धरिद्र होता है तब वह केवल एक पसर जब की इच्चा करता है और वही पुरुष जब संपन्न हो जाता है तो संसार को तुरुनवद गिनता है अतएव यही दोनों चंचल अवस्था पुरुष को गुरु और लगु बनाती हैं और वस्तू के भी मूल्य पहिलाती और सिकोडती है अपरिश्ट पर्सम लंगस पर बनाती हैं अवारली बनाते हैं तिथा अवारलीर भेड हैं अवारली आपक्ष मिश्श्ध च्छा बारलीग पुरुष था व्हीं आंपके बुष ऑ्ट वहीं हैं है लिए तब प्रश्ध अश्ग्यृ लेडिघ्ट उफ टे पुरुष थे वर्ष नंबर 46 राजन दुदुक्षसयदिक्षति देनु मेताम तेनाध्यवत्समिवलोकममुंपुशाना तस्मिश्यसम्यगनिषंपरिपोष्यमाने नाना फलै फलति कलपलते वभूमिही वृत्त वसंत तिलका अनवै राजन यदि एनामक्षिति देनों दुदुक्षसी तेना अध्य इमं लोकम्वत्सम इवः पुशाना तस्मिश्यदिक्षति अनिशम्यग्परिपोष्यमाने सति भूमि कलपलता इवः नाना फलम फलति हे राजन यदि तुम इस पृत्वी रूपी गव को दोना चाते हो तो पहले अपने प्रजा रूपी बचले का पोशन करो जब प्रजा का भली भांती इंपालन किया जाएगा तभी पृत्वी कलपलता के समांग अनेक प्रकार के फलों को देगी O King, if Thou desirest to milk this cow in the form of the earth, that is to enjoy the world, then take care of the subjects who are like a calf. If they, the calf, be constantly well looked after, the soil will yield various fruits like the creeper of plenty. Shloka Kramanka, St. Talies, verse number 47 सत्या नृताच परुशा प्रियवादिनीच इंस्रादयालूर अपिचार्थ परावदान्या निथ्यव्यया प्रचुर निथ्यदनागमाच वेश्यांगने वनृपनीतिरने करूपा बृत्त वसंत तिलका अनृवय नृपनीतिही वार अंगनाईव सत्या अनृताच परुशा प्रियवादिनीच इंस्रादयालूर अपिच अर्थपरावदान्याच निथ्यव्यया प्रचुर निथ्यदनागमाच अनेक रूपा राजनीति वेश्या के समान राजसबा में अनेक रूप दारण करती है कही सत्य होती है कहीं असत्य कहीं कठोर और कहीं प्रिय बोलने वाली कहीं हिमसा करने वाली और कहीं दयालू कहीं लोभी और कहीं उदार कभी बहुत सा धन लुटाने वाली और कभी बहुत संचे करने वाली Now false, now true Now with harsh, now with agreeable words Now cruel, now merciful At one time covetous, at another liberal Either always squandering money or continuously heaping it together Such is the policy of kings Like a courtrism who has manifold appearances Shloka Kramanka 48, verse number 48 आद्न्या किर्ति हिपालनं ब्राम्नानां दानं भोगो मित्रसं रक्षनांच ये शामे ते शद्गुनान प्रवृत्ताह कुर्तस देशाम पार्थिव उपाश्रयेन गृत्त शालिनी अन्वै आद्न्या किर्ति ही ब्राम्नानां पालनं दानं भोग हा मित्रसं रक्षनांच ये ते शद्गुनाह ये शामन प्रवृत्ताह ते शाम पार्थिव उपाश्रयेन कहा अर्था आद्न्या करने की शक्ति कीर्ति ब्राम्नां का पालन दान भोग और मित्रों की रक्षा जिनमें ये शद्गुन विद्यमान नहीं है उनको राजा की सेवा का क्या फ्ल है अधरी, फेंड, the guarding of Brahmins, लिभरालती, enjoyment, protection of friends थोंक्राइब फ्लूर् किंच को सब्स्क्राइब और जोज रसे प्रवाश्य सोड़क्राइब थे विद्ग हा इंड एंड भोग्या है स्तोकं अध्वाधनं तत्प्राप्नोतिम अरुस्थले पिनितरां मेराउ ततो नाधिकं तत्धीरोबव वित्तवत्सुकृपणां वृत्तिम् वृतामाकृताह कूपे पश्य पयो निधाव पिगटो गुरुन्नाति तुल्यम जलं वृत्त शार्दूल विक्रीडित अन्वय दात्रा निजबाल पट्टलिकितं यत्स्तोकं महत्वाधनं तत नरहा मरुस्थले अपि नितरां प्राप्नोति अतहा अधिकं मेराउच नो प्राप्नोति तत दी रहा बव वित्तवत्सु वृता कृपणाम वृत्तिम मा कृताहा अश्य गटहा कूपे पया निधव अपि तुल्यम जलं गृण्डाति विधाता ने थोड़ा या बहुत जितना धन भाग्य में लिख दिया है उतना अवश्य ही मरुस्थल मारवाड का भूमी में भी मिल जाएगा उससे अधिक सुमेरू परवत पर भी जाने से न मिलेगा अतएव धैरिय धरो और धनिक से वृता अपनी दीनता मत प्रगट करो देखो घड़ा कूप और समुद्र में समा नहीं जल ग्रहन करता है जब जब ग्रहन कर दो जाने समेरू जब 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 गुद्रहन करता है और समेरू whether it be from the well or the ocean श्लोक क्रमांक पचास वर्स नूम्बर फिफ्टी त्वमे वचात कादार गिती केशान गोचरह किमंबो दवरास्माकं कारपन योक्तिम प्रतीक्षसे वृत्त अनस्टु अनवय वर्स नूम्बो दवरास्मे वचात कादार असिती केशान गोचरह असमाकं कारपन योक्तिम किम प्रतीक्षसे एश्रेश्ट मेग यह कम नहीं जानता कि तुहीं हम चातकों के आदार हो तब क्यों तुम अमारी दीनता की प्रतीक्षा करते हो Who does not know Thee, O cloud, as the only support of the चातका? Why, O most beneficent cloud, dost Thou wait for our cry of misery? श्लोक क्रमांक इकावन वर्स नमबर 51 रे रे चातक सावदान मनसा मित्रक्षणं श्रूयताम अम्भो दाभवो हि संति गगने सर्वे पिनैता दृशाह केचिद व्रिष्ट बिरार्द्र यंति वसुदाम गर्जन्ति केचिद वृता यम्यम पश्यसितस्यतस्यपुरतो माब्रूहिदी नम्वचह वृत्त शार्दूल विक्रीडित अन्वय रे रे चित्मित्र चातक क्षणं श्रूयताम गगने अम्भो दाहा बहवाही संति अपि सर्वे न एतादृशाह केचित वृष्टिभी वसुदाम आर्द्रयन्ति केचित वृतागर्यन्ति यम्यम पश्यसितस्यतस्यपुरतः दीनम वचह माब्रूहिदी अरे मित्र चातक सावदान मन से खशन भर मेरी बातें सुन ले आकाश में मेग बहुत एरे हैं पर सब ऐसे नहीं हैं जो मेरी प्रार्थना को स्विकार करेंगे कितने तो बरस कर पृत्वी को भर देते हैं और कितने व्यर्थाई गरच कर चले जते हैं अद एव जिस जिसको तू देखे प्रत्येक से दीनता के वाक्य मत कह इद्रव्य प्रशमसा Our friend, Sataka, listen attentively for a moment to what I say There are no doubt numerous clouds in the sky But all are not such as you expect them to be Some wet the earth by their showers While others make a useless noise Do not utter humiliating words before everyone that you may chance to meet End of the chapter on wealth Narrated by Sundar Hatangdi, USA, Michigan State